वाइट बालों को ब्लैक करने के लिए मैंने बहुत सारी वीडियो शेयर किये हैं, बट इस वीडियो में 3-1 रेमेडी है, जो ना तो कोई हिना पैक है और ना ही कोई डाई, बट बहुत इफेक्टिव रेमेडी है, इसके लिए हमें सबसे पहले कांच की बॉटल लेनी है, जो साबूत ऐसे लगती है, इसे हेर ओयल में भी यूस किया जाता है, ताकि स्कैल्प को ठंडक मिले, कूसबेरी यानि आवला पाउडर 2 स्पून एड़ कर दिया है, मैं ले रही हूँ फ्रेश ऐलोवेरा, इसकी साइट्स कट कर रही हूँ है, इसे मैं जल नहीं निकालूंगी सिंपल छिलके के साथ ही कट करूँगी, बारएक बारएक कट करना, क्योंकि इसके छिलके में बहुट्आ होते हाँ, तो मैं चाहती हूँ, इस है रमेडी में इसको भी यूज करूँ, मैंने इसे ग्डाइन कर लिया है, ग्राइन करने के बाद मैं आसे अच छान रही हूँ ह पटल में उसकी तीन कुना हमें ये जूस एड़ करना है। जूस को एड़ करके अच्छा से मिक्स कर लें ताकि सब कुछ इंफूज हो जाए आपस में। इस टॉनिक को हमें धूप में रखना है। इसे धूप में रखना है साथ दिनों के लिए लेकिन रखने से पहले इसके ओपर ढखकन नहीं लगाना इसे cotton के कपड़े से कवर करना है cotton के कपड़े से कवर करने से इसमें धूप की किरने अंदर जाएंगी जिससे रेमेडी बहुत ही powerful बनेगी cotton कपड़ा नहीं है तो आप ऐसा बैग भी ले सकते हैं इसे कपड़े से कवर करके मैं इसके ओपर रबर लगा के इसको धूप में रख रही हूं 7 days के लिए रोज सुबे इसको बाहर रखना है धूप के अंदर और रोज इवनिंग में इसको अंदर रख लेना है ऐसा आपको 7 तक करना है 7 days के बाद ही बहुत ही powerful remedy बनके त्यार हो जाएगी इसे हम तीन तरह से यूज करेंगे सबसे पहले इसको जब भी यूज करना है इसको पहले मिक्स करना है आप चाहें तो से चान सकते बट मैं ऐसे ऐसे ही यूज करती हूँ जो इसका फर्स तरीका है वह है ऐसा ह तोनर इसे स्कैल्प पे ही लगाना है जितना आपको रिक्वाइड हो उतना ले ले और फिंगर टिप्स या कॉटन की हल्प से बालों में अच्छा से मसाज करें चाहे तो इसे दो तीन घंटे बाद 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 वाश कर ले या आप ओवर नाइट भी छोड़ सकते हैं इसक का सेकिंड मेथड है वो है एज़ शैंपू बेस सबसे पहले जितना आप शैंपू लेते हैं अपने हैर के लिए उतना ले ले उसमें टू स्पून टॉनिक के एड़ कर दें और इसे अच्छा से मिक्स कर लें और जब भी आपको शैंपू करना है इसे यूस करें बहुत ही रेमेडी या बहुत ही अच्छे आपके बाल हो जाएंगे इससे जो थर्ड तरीका है वह है है और जब भी आप आप लगाते इसमें आप तू स्पून इस टॉनिक के डाल दें दीड जैसे से आप लगाते चले जाएंगे आपके बाल चोएं ब्लैक होते चले जाएंगे पेले मिक्स कर ले और पुरे बालों में लगाना है लगाने से पहले इसको थोड़ा सा गरम भी कर ले फिंगर्स पे मसाज करते हुए लेते हुए पालों पे लगाएं कम से कम दो घंटे और मैक्सिमुम वन नाइट के लिए से आप रख सकते हैं और नेक्स्ट हेर को वाश कर ले आप देख सकते हैं कितना अच्छा रेजल्ट आया है अगर आपको मेरे वीडियो से अच्छे लगते हैं तो प्लीज मेरे चनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजिए